और कैसे हो आप लोग? आज से मैं शुरू करने वाला हूँ xd का एक सीरीज जो कि स्टेप बाय स्टेप पे हर टूल्स को इसमें मैं कवर करने की कोशिश करूँगा और ui ux से रिलेटेड जो भी टिप्स होगा वो मैं कोशिश करूँगा आपको इस सीरीज में कवर करने के लिए। स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ अपने बारे में बता दूं। मैं ui ux developer हूं और करीब करीब 8 से 9 साल का एक्सपीरियंस है मेरे पास और करंटली एक कंपनी में मैं ui ux developer के पोस्ट पे काम कर रहा हूं। तो चलिए शुरू करते हैं adobe xd के बारे में। एक्चुअली adobe xd जो भी ui से रिलेटेड हम लोग काम करते हैं, जैसे कि कोई, कोई भी एक वेबसाइट हमें बनाना हो या कुछ और चीज़ें जैसे कि मोबाइल ऐप का ui design करना हो, तो पहले हम लोग यूज करते थे फोटोशॉप एंड इलस्ट्रेटर, लेकिन वो बहुत हेवी सॉफ्टवेयर है और उसमें बहुत सारे एक्स्ट्रा भी टूल्स है, उस, उ, उतना ही रिक्वायरमेंट था नहीं एक्चुअली ui ux पे काम करने के लिए। तो कंपनी ने एक सेपरेट सॉफ्टवेयर निकाला जो कि बेसिक टूल्स को टारगेट किया और उसको, उस टूल्स को थोड़ा इन्हेंस किया इस हिसाब से कि एक ui डेवलपर, एक डिजाइनर इजी वे में उस टूल्स को यूज करके अच्छा से अच्छा ui डेवलप कर सके। जैसे कि कुछ एग्जांपल के लिए मैं आपको दिखलाता हूँ। जैसे एक मैंने ये लॉगिन पेज बनाया हुआ है, ये एक्चुअली मैंने एक वेब के लिए डमी बनाया। इसमें एक ये इमेज है, ये टेक्स्ट है, ये रेक्टेंगल है। इस बटन में मैंने ग्रेडियंट यूज किया हुआ है और ये सिंपल से वेब के लिए एक लॉगिन पेज है जो कि मैंने इसका ui मैंने इस पर डिजाइन किया। दूसरा एक और एग्जांपल लेते हैं। अभी आपको, आप लोगों को दिखलाने के लिए मैंने एक डेमो ये क्रिएट किया है। मोबाइल स्क्रीन के लिए ही मैंने इसको डिजाइन किया हुआ है, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ है जो कि बहुत इजी वे में कम से कम टूल्स में, इसमें इतना ही टूल्स है। ये जो आपको लेफ्ट साइड में ये कुछ जिधर मेरा माउस है, माउस का कर्सर है, उस साइड में आपको ये दिख रहा होगा, ये इतना टूल्स है इधर, और कुछ, कुछ उस, उस टूल से रिलेटेड यहाँ पे प्रॉपर्टी आता है, चेंज होता है, ओके। तो बेसिकली adobe xd यही काम करता है, या तो मोबाइल के लिए हो या तो वेब के लिए हो, हम लोग उसका ui डेवलप करते हैं। सेकंड, ये और पॉपुलर क्यों हुआ? ये और पॉपुलर होने हुआ इस वजह से कि इससे हम लोग प्रोटोटाइप भी बना सकते हैं। अब जो नया होगा इस फील्ड में उसको ये समझ में नहीं आ रहा एक्चुअली प्रोटोटाइप होता क्या है। प्रोटोटाइप एक्चुअली ऐसा एक सिस्टम है जिसमें कि हम लोग बनाते स्क्रीन है, जैसे अभी मैंने ये स्क्रीन बनाया हुआ है, लेकिन इस ये इस हिसाब से काम करता है कि इस बटन पे क्लिक करेंगे, जब यूजर इस बटन पे क्लिक करेगा, अभी हम ये जूम कर रहे हैं कि इस पे अगर यूजर ने क्लिक किया तो देन क्या होना चाहिए, इस बटन पे यूजर ने क्लिक किया तो देन क्या होना चाहिए। तो इस तरह की चीज़ों को अगर मुझे क्लाइंट को दिखलाना है कि उसका फंक्शन कैसे वर्क करेगा, तो उसको शो करने के लिए या तो हमें पूरा कोडिंग करना पड़ेगा, तो फिर हम वो, वो उस तरह से वो बिहेवियर हम लोग दिखला सकते हैं। लेकिन प्रोटोटाइप में होता क्या है कि विदाउट कोडिंग हम लोग उस चीज को शो कर सकते हैं क्लाइंट को कि हमारा जो हमने design बनाया हुआ है वो design कैसे बिहेव करेगा, किधर क्लिक करने पर किस स्क्रीन पे जाएगा। और इसमें हम लोग कुछ और भी एडिशनल फीचर है, जैसे कि इसमें हम लोग एनिमेशन यूज कर सकते हैं। मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ एक्चुअली प्रोटोटाइप का। यहाँ पे अगर आप देखोगे design और ऊपर में ये एक, एक टैब है प्रोटोटाइप का, इस पे मैं क्लिक करता हूँ और ये देखो मैंने लिंक किया हुआ है एक्चुअली कि इस, इधर इस बटन पे क्लिक होगा तो ये स्क्रीन शो करना चाहिए, इस बटन पे क्लिक करने पे ये स्क्रीन शो करना चाहिए। तो ये वर्क कैसे करेगा, एक्चुअली मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो ये प्रीव्यू जनरेट हुआ ये, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पे साइन अप पे क्लिक कर रहा हूँ जिसपे कोई कोडिंग नहीं है, सिर्फ मैंने इस पे क्लिक किया, एनिमेशन के साथ में ये स्क्रीन चेंज हुआ और उस पर क्लिक करने पे क्या होने वाला है ये चीज इसने शो कराया। तो यही है प्रोटोटाइप एक्चुअली। इस फंक्शन के वजह से ये ज्यादा पॉपुलर हुआ। देन जैसे हमने इस पे क्लिक किया फिर ये बैक गया लॉगिन स्क्रीन पे। अगर मैं साइन अप पे क्लिक कर रहा हूँ तो फिर ये साइन अप पेज पे ये रिडायरेक्ट हो गया और विथ एनिमेशन जो कि हमने इसमें ऐड किया हुआ है। तो ये है प्रोटोटाइप जिसके वजह से adobe xd और इस टाइप के मार्केट में और भी सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं, पर दो तीन ही हैं जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ। एक, एक तो adobe xd, दूसरा स्क्रैच करके है, वो, वो भी सेम ही है जो कि ज़्यादा पॉपुलर हुआ। मैं इसको रिकमेंड इसलिए करता हूँ कि ये एडोब कंपनी का है और design से रिलेटेड उसका एडोब का सॉफ्टवेयर ही मार्केट में है जो कि हर चीज़ को कवर अप कर रहा है, चाहे वो वीडियो हो, इफेक्ट हो या कुछ भी। इस वजह से मैं ज़्यादा रिकमेंड करता हूँ एडोब को। ओके, तो ये एक बेसिक इंट्रो था जो कि इस सीरीज में हम लोग कवर करेंगे और देखेंगे कि स्टेप बाय स्टेप हर टूल्स को स्टेप बाय स्टेप हम लोग कवर करते चलेंगे और लास्ट में कुछ एग्जाम एग्जाम्पल भी हम लोग क्रिएट करेंगे दो चार, जिससे कि चीज़ें और भी आप लोगों को समझ में आ जाए। अभी आपको लेफ्ट साइड में प्ले लिस्ट का एक लिंक आता होगा, जिस जो कि मैंने एक्चुअली सिर्फ उसमें अलग-अलग design क्रिएट करके उसमें मैं अपलोड करता रहता हूँ, तो इसलिए आप उस प्ले लिस्ट को भी ऐड कर ले अपने, अपने लिस्ट में और इस सीरीज में इस सॉफ्टवेयर के टूल्स और कुछ एग्जाम्पल को हम लोग समझेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो में और इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। Take care, bye bye.